तो hello guys, Ram Ram ji, my name is RB और आप देख रहे हैं आरबी गेमिंग चैनल। तो दोस्तों आज फिर से हम खेलने आ चुके हैं planet crafter gameplay. तो गाइस पिछले एपिसोड में आपने देखा था हमने एक जो है छुपी हुई शिप को, केव के अंदर जो छुपी हुई शिप थी उसको एक्सप्लोर किया था और उसका बहुत सारा सामान हम निकाल के लेके आए थे और साथ ही हमने ट्रेडिंग सिस्टम से कुछ जो है ब्लूप्रिंट्स खरीदे थे जिसको हमने यहाँ पर क्राफ्ट कर लिया है, बना लिया है। और गाइज आज मैं जाने वाला हूँ उस केव में जो कल मैं खोल के आया था, एक नई बायोम जो रेड कलर की बायोम थी उसको आज हम एक्सप्लोर करने वाले हैं। तो जल्दी से हम थोड़ा सा सामान इकट्ठा करते हैं और उस बायोम की तरफ निकलते हैं। देखना चाहता हूँ कि उस बायोम के अंदर हमें क्या मिलने वाला है गाइस। तो गाइस चलते हैं उस बायोम की तरफ। उसका हमने नाम तो नहीं रखा बट उसकी लोकेशन अपने आप ही लग चुकी है हमारे यहाँ पे। तो यहाँ पे हम केव, ये जो केव थी इसके अंदर वो लोकेशन है जो मेरे को लग रहा है कि इस साइड में है वो, तो इसी साइड हम बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्या हमें देखने को मिल सकता है इस केव के अंदर। तो ये आ चुके हैं गाइस हम इस बायोम के अंदर और यहाँ पर देखिए मुझे एक शिप भी दिखाई दे रही है और ये देखो भाई पूरी रेड कलर की बायोम है यहाँ पर। तो यहाँ पे अब खोजबीन शुरू कर दी जाए गाइस। तो सामने ही मुझे एक चेस्ट मिल चुकी है जिसके अंदर हम देखने वाले हैं सामान बेहतरीन मिलते हुए। चेस्ट को हम डेमोलिशन कर देंगे गाइस और इस सामान को हम यहीं पे गिरा देंगे, ठीक है। और अब और ढूंढता हूँ यहाँ पे कोई सामान हो या तो शिप को मैं बाद में देखने वाला हूँ, शिप के अंदर क्या है क्या नहीं इसको मैं बाद में देखने वाला हूँ। बट अभी मैं पहले यहाँ पे देखने वाला हूँ कि यहाँ क्या है। यहाँ कुछ तो है भाई, क्या यहाँ पानी गिर रहा हुआ है? तो ये वाला पानी मैं पी सकता हूँ, हालांकि ये रेड पानी है बट मैं इसको पी सकता हूँ। अब पानी के अंदर भी थोड़ा सा देख लिया जाए, क्योंकि कई बार क्या होता है ना गाइस कि पानी के अंदर भी हमें चेस्ट, चेस्ट होती हैं जो हमें दिखाई नहीं देती ऊपर से, क्योंकि यहाँ तो रेड, रेड पानी है बिल्कुल, तो इसमें तो वैसे भी नहीं दिखाई देने वाली है। तो थोड़ा सा एक बार मैं पानी के अंदर पहले देख लूँ, कोई मेरे मतलब की चीज़ तो नहीं छुपी हुई है यहाँ पर। तो फाइनली यहाँ पर मेरे मतलब की कोई चीज़ नहीं है गाइस। तो आगे बढ़ते हैं इस साइड में ही। तो यहाँ पे मैं ये भी देखता रहूँगा कि कुछ चीज़ें हैं जो हमें मिल सकती हैं यहाँ पे। अभी तक तो कुछ नहीं मिला भाई। इस साइड में भी देखिए रास्ता गया हुआ है और ये बायोम काफ़ी लंबी चौड़ी है भाई, देख रहे हो। अब अंडरग्राउंड है ये बायोम बट ये इधर भी जा रखी है। तो थोड़ा सा इसके अंदर तो अब तो दिखाई दे रहा है, देखो नीचे अंदर का दिखाई दे रहा है अगर कुछ होगा तो। और टेरा टोकन्स हमारे पास आते हुए थोड़ा सा इसको ही एक्सप्लोर करना है, कुछ चीज़ें मिलें अच्छी वाली तो भाई। तो यहाँ मुझे लग रहा है एक चेस्ट है, नहीं चेस्ट नहीं है, धोखा। अब यहाँ पे कुछ मिलने वाला है। यहाँ कौन से वाले लार्वा है? कॉमन, कॉमन लार्वा नहीं चाहिए।
तो भाई एक चेस्ट मिल गई है गाइस, मिल मिल गई मिल गई, एक चेस्ट और मिल गई है। ठीक है, इस चेस्ट को मैं यहीं छोड़ रहा हूँ, इसको अब उठाएंगे नहीं हम। ठीक है, चेस्ट को यहीं पे गिरा रहने देते हैं, थोड़ा ऊपर की तरफ चलते हैं, क्या पता ऊपर भी कुछ चीज़ें हों। ऐसे तो मुझे लगता नहीं कि ऊपर कोई चीज़ें होंगी हमारे लिए। नहीं, ऊपर कोई चीज़ नहीं है गाइस। तो इस साइड मैंने देख लिया पूरा, तो इस साइड मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है कि यहाँ कोई चीज़ें हैं हमारे लिए। ओ भाई देखो मुझे मिला, यहाँ पर मुझे फ्रॉग्स एग्स मिले हैं, वो भी काले वाले फ्रॉग्स के। पानी में पी सकता हूँ, साफ पानी है ये, ठीक है। तो ये ऐसी जगह मुझे ढूंढनी है और मुझे फ्रॉग्स एग्स यहाँ से इकट्ठे करने हैं अपने लिए। ऐसी जगह पर मिलेंगी बहुत मुश्किल से। एक और मिली, ठीक है, यहाँ से मैं एग्स को इकट्ठा करता हूँ। भाई अब है ना, मैं फ्रॉक्स अपने यहाँ पे भी तो फ्रॉक्स हमें बना लगा, वो क्या नाम है, पैदा करने हैं यार, कि हमारे यहाँ पे भी फ्रॉक्स ही फ्रॉक्स हों। तो थोड़ा सा आप देखते हुए एक चेस्ट और दिखाई दी है मुझे। तो इसके अंदर मुझे एक और नई ट्री मिल चुकी है। मुझे लग रहा है यही वाली ट्री है जो मुझे मिली है। ठीक है, अभी तक तो सब सब कुछ सही है। तो बढ़ते हैं आगे। तो इस साइड का मैंने एरिया सारा देख लिया है गाइज। अब बस बारी है मुझे इस एरिया इस एरिया को भी एक्सप्लोर करने की। शिप के पास मैं पहुंचने वाला हूं फिर से। ठीक है, मैं इधर आ गया हूं। अब मैं थोड़ा सा शिप के इस साइड में जाने वाला हूं कि यहाँ पर कोई चीज़ मुझे दिख जाए भाई, थोड़े से फिश एग और मुझे मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। तो इधर भी शायद एक, देखो इधर भी एक रास्ता गया है भाई, ये दो दो रास्ते गए हुए हैं इधर। इधर फिश शिप है शायद, कौन सा रास्ता गया है एक बार मैं देख लूँ इधर, क्या जिस रास्ते से मैं आया था वही है या कोई अनदर कोई रास्ता है यहाँ पर। तो यहाँ पे देखो मुझे इरेडियम मिल रहे हैं गाइस, देखो इस केव के अंदर इरेडियम। और यहाँ पे भी भाई देखो, यहाँ पे भी लगने वाला है वो बारूद का। तो यहाँ से मैं मेन मेन चीज़ें ही उठाऊंगा, बेकार चीज़ें नहीं उठाने वाला हूँ। तो यहाँ पे भी हमारे को लगने वाला है भाई, मेरा स्पेस कितना है अभी है, तो यहाँ पर भी हमें जो है ना बारूद से इस, इस जगह को उड़ाना पड़ेगा। तो ठीक है गाइस, समझ गया हूँ। पहले बाहर निकलेंगे, दूसरी वाली केव के अंदर भी देख के आते हैं कि उस केव के अंदर क्या है, क्योंकि यहाँ पे दो केव हैं। नहीं, इधर भी तो गई है ना, हाँ ये रही, ये रही, ये रही, एक केव इधर भी तो गई है भाई। ये मुझे लग रहा है मेरी तरफ, मेरे वहाँ पे लेके जाएगी। ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है ये बाहर निकल जाएगी ये केव। हाँ गाइस ठीक है, मैं थोड़ा सा सामान एक बार पहले मैं अपने जो है ना घर पे रख के आता हूँ और जो है बम्स वगैरह बना के लाता हूँ, क्योंकि उस जगह पे बम लगने वाले हैं, तो थोड़ा बम को बनाते हैं। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैंने तीन बम्स ले लिए हैं और अब हम फिर से चलते हैं उसी जगह पे। भाई ये सिस्टम बढ़िया है कि साला उड़ो और निकल लो। तो अब देखते हैं भाई उसके इस केव के पीछे है क्या। तो आ गए हैं हम यहाँ पर और छोड़ते हैं अपना, इसको सेट करते हैं।
ठीक है, ये केव खुल चुकी है गाइस आगे के लिए। और यहाँ पर भाई सारा इरेडियम की केव है, मुझे लग रहा है ऐसा कुछ। ये फ्लैश लाइट थोड़ी ऑन कर लेते हैं। यहाँ पे चेस्ट है एक, ठीक है, सही सही सामान निकाल लेते हैं। तो गाइस देखो यहाँ पे पूरी इरेडियम की ही केव है, ये पूरी इरेडियम केव यहाँ पे छुपी हुई है। देखो पूरी लंबी चौड़ी इरेडियम की केव मुझे मिल चुकी है यहाँ पे। यहाँ पे अगर मुझे इरेडियम की जरूरत होगी तो मैं यहाँ से इरेडियम निकाल के ले जाऊंगा। और इस साइड में कहीं तो मैं निकला हूँ। ठीक है गाइस, ये वाली केव देखिए यहाँ पे निकल के आ गई है बाहर की तरफ। तो समझ में आ गया कि ये केव से मैं भी इधर से भी मैं जा सकता हूँ उस जगह पे। तो गाइस अब फिर से निकलते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं और कुछ और नई चीज़ यहाँ पे ढूंढते हैं। तो गाइस यहाँ पे भी अच्छा सामान हमें मिलते हुए आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पर भाई काफ़ी अच्छा सामान है। तो अब मैं थोड़ा सा तो इस साइड में फिर से आगे बढ़ने वाला हूँ कि इस साइड में भी मुझे कुछ दिखाई दिया है, दे रहा है शायद, या नहीं, या वही चीज़ है ये। ये मुझे लग रहा वही जगह है जो मैं एक्सप्लोर कर चुका हूँ, या अलग चीज़ है। यहाँ पे भी एक चेस्ट दफन है, हाँ ये निकाल चुका हूँ। तो इधर का मैंने देखिए सारा, अब ये, ये वाली केव भी मैंने पूरी प्रॉपर तरीके से ना पूरी एक्सप्लोर कर ली है गाइज। यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि अब और कुछ सामान मुझसे बचा है। थोड़ा सा और मैं घूम फिर के देख लेता हूँ। एक यहाँ पे भी लगेगा भाई, यहाँ पे भी लगेगा देखो। तो इस पे भी लगाते हैं एक एक्सप्लोसिव। ये तो मैं छोड़ के चला गया था, वाह पांडे जी इसको कैसे भूल गए तुम, तोड़ो इसको। तो ठीक है गाइज, एक केव और खुल गई है इधर, तो इसकी तरफ भी चलते हैं थोड़ा सा। इधर देखते हैं कि इधर क्या चीज़ें हैं, कौन सी चीज़ें हैं भाई यहाँ पे। ये केव है ना, अब देखो यहाँ पर भी निकल रही है गाइज, एक दूसरी जगह पे निकल रही है जहाँ पे हमारे क्वार्ट्स वाली जो है ना, अगर आपने देखा हो तो इस नहीं, क्वार्ट्स वाली जगह नहीं है ये भाई, ये क्वार्ट्स वाली जगह नहीं है, ये कोई और जगह है गाइज। अरे उठ जा। देखो ये मैं और कहीं जगह पे आया हूँ, अगर मैं मैप पे देखूं तो ये इस जगह पे मैं आ चुका हूँ। अगर इसको छोटा किया जाए तो मैं हूँ इस टाइम यहाँ पर, और मैं घूम रहा था इन केव के अंदर। तो यहाँ से एक रास्ता निकला है जो कि यहाँ पे मुझे लेके आ जाता है, और यहाँ पे भी सल्फर की केव्स वगैरह हैं। तो यहाँ पे शिप है, बट ये शिप मेरे को लग रहा नहीं है कि मेरे किसी काम का है, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि मेरे मतलब का हो। अगर होगा तो मैं इसको बाद में देखने वाला हूँ, अभी नहीं। अभी हम फिर से वापस से हम केव के अंदर जा रहे हैं। भाई देख रहे हो इस केव के जरिए कितने अलग-अलग रास्ते निकल रहे हैं अलग-अलग जगह पे।
तो चलते हैं वापस से उसी जगह पे। मुझे लग रहा है कि लगभग लगभग तो अब तो हो ही गया है कि अब इसके अंदर कुछ नहीं बचा है। अब मुझे सिर्फ एक वो शिप है जो अंदर, उसका सामान यहाँ से निकालना है और फिर चलना है अपने घर की तरफ वापस। तो अब बची है हमारे लिए ये शिप। तो इस शिप को भी अभी हम देखते हैं कि ये शिप के अंदर हमें क्या मिलने वाला है। तो गाइस शिप के ऊपर आ चुका हूँ और अब इसके अंदर घुसने की बारी है। यहाँ से हम अंदर आ चुके हैं इस शिप के। तो अब इसके अंदर भी देखते हैं कि इस शिप के अंदर भाई देखो बिल्कुल नई नवेली शिप है ये, इसके अंदर कोई भी टूट फूट मुझे नज़र नहीं आ रही है। अब इसके अंदर देखते हैं थोड़ा बहुत कि क्या सामान हमें कुछ मिलने वाला है। तो तोड़ो इसको। तो यहाँ पर मुझे मिल चुके हैं पहले ही जो है electronic parts, circuit board, sorry circuit board मिलते हुए हमें। और इधर भी लंबी चौड़ी जगह है और यहाँ पे फिर से एक चेस्ट मिल गई है मुझे, तो जिसके अंदर में अच्छा सामान मिलते हुए फिर से टेराकोटन मिला है। इसको खोल देता हूँ गाइस। देखिए मैं बिल्कुल आराम से वीडियो बना रहा हूँ, कोई जल्दबाजी कर नहीं रहा हूँ, आपको प्रॉपर हर चीज़ दिखा रहा हूँ गाइस। सिर्फ मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ, आपको दिखाने के लिए कि आपको हर चीज़ पता हो कि इस game के अंदर रियल में क्या चल रहा है या क्या इसके अंदर होने वाला है। तो अब यहाँ से भी हम सामान निकालते हुए देखिए यहाँ पे मेरे को लग रहा है एक इसको छोड़ के ना बाकी सारा सामान अच्छा है, इसको भी मैं निकाल लेता हूँ। और मेरे को लग रहा है इसके अंदर कोई ब्लूप्रिंट है। यस यस यस, ब्लूप्रिंट मिला गाइस। और यहाँ पर देखो और भी अच्छा सामान मिलते हुए हमें। तो मुझे लग रहा है देखिए मेरा हो गया ये पूरा। तो अब मुझे एक मिनट खाना खा लेना चाहिए, एक ही पानी पी लेना चाहिए। तो एक ये चीज़ और ले लेता हूँ मैं यहाँ से। तो गाइस इसमें ना मुझे, मुझे दोबारा आना पड़ेगा अभी, ठीक है। और यहाँ पे भी देखो सामान अभी अच्छा है, तो एक रॉकेट निकालता हूँ। यहाँ पे मुझे दोबारा आना पड़ेगा। अभी मैं एक बार घर पे जाता हूँ और सामान रख के जल्दी से यहीं पे आपको मिलता हूँ गाइस, ठीक है। तो गाइस देखिए मैं वापस से यहाँ पे आ चुका हूँ और ये एक चेस्ट रह गई थी, इसका भी सामान मैं निकाल लेता हूँ। और अब थोड़ा आगे चलते हैं, इधर का सामान सारा निकल चुका है और अब थोड़ी बारी है आगे चलने की। और फ्यूज भी मैं लेके आया हूँ, देखो यहाँ पे फ्यूज एनर्जी सेल लेके आया हूँ कि कहीं लगेगा तो इसको लगा दिया जाएगा गाइस। चल बेटा कहाँ अटक गया, हटाओ। तो अब देखते हैं भाई इस शिप के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जो छुपी हुई हैं। थोड़ा सा इसी को देखना है पहले तो। तो यहाँ पे भी मुझे अच्छा सामान मिलते हुए सारा सामान निकाल लूँगा और इसको जाने दूंगा वापस से, और इसको जाने देंगे, ठीक है। अभी इसका भी सामान निकाल लिया है और यहाँ पर एक कंप्यूटर टेबल्स रखा हुआ है कुछ, और यहाँ पे एक चेस्ट है जिसके अंदर तीन तरह के कपड़े हैं मिल चुके हैं नए वाले, और एक वाला नया पुराना ही मिला हुआ है, ठीक है। तो गाइस इसको ले लेते हैं यहाँ से, बट यहाँ पे फ्यूज कंडक्टर नहीं लगाने को मिला मुझे। मुझे लग रहा था कि यहाँ पे होगा, तो मैं फ्यूज वो लेके ही आया था साथ में, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। मुझे लग रहा है ये शिप ख़त्म हो चुका है आते के साथ, इतना ही था क्या? क्योंकि यहाँ पे देखिए डोर तो दिया हुआ है, ये वाला जैसे कि डोर दिया हुआ है, बट ये शायद मेरे को नहीं लगता कि खुलेगा ऐसा कुछ। तो ठीक है, यहाँ का सामान मैंने गाइस निकाल लिया है और थोड़ा सा मैं यहाँ पे घूम के देखने वाला हूँ कि कोई चीज़ मुझसे यहाँ से देखो छूटे ना, है ना, कोई भी चीज़ यहाँ से छूटनी नहीं चाहिए। तो इस शिप का सामान मैंने सारा निकाल लिया, अब मैं निकलता हूँ बाहर की तरफ। तो गाइस यहाँ पे देखिए अब शिप में कोई भी सामान अब बाकी नहीं है। तो अब यहाँ से मैं नीचे निकलूंगा और थोड़ा सा इसके बैक साइड में मुझे चलना है और थोड़ा सा मैं एक बार देख लेता हूँ कि कोई चीज़ तो छूट नहीं रही है मुझसे। तो भाई गाइस देख लेना ज़रूरी है। तो एक चेस्ट इधर भी है, ये क्या ली थी मैंने? नहीं गाइस देखो इसमें भी अच्छा सामान मिल चुका है गाइस, देखो वाह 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 पांडे जी। और ये रास्ता चढ़ रहा है ऊपर की तरफ, तो एक बार देखते हैं ऊपर जाके। मैं फ्यूज़ तो लेके आया था गाइस, मुझे लगा कि फ्यूज़ लगेगा बट नहीं लगा वो। एक चेस्ट और मिली है गाइस यहाँ पर, देखो सामान भाई साहब, ये क्या मिला है, प्रोडक्शन वाला मिल गया है गाइस फाइनली। और इसको भी उठाते हैं, सामान को एक बार सेटअप करता हूँ। रुको, मुझे क्या चीज़ नहीं चाहिए यहाँ पे। पानी को मैं पी लेता हूँ अभी, ठीक है। और ये इनमें चलो अभी देखते हैं, आगे चलते हैं पहले। तो ये भी रास्ता कहीं तो जा रहा है गाइस, इधर कुछ है, ये रास्ता कहीं अलग जगह पे जा रहा है। इसको भी मैं एक्सप्लोर कर रहा हूँ आपके लिए कि ये रास्ता कहाँ जा रहा है, बट चीज़ों को मैं ध्यान से, ओ भाई वो देखो भाई, भाई साहब, भाई साहब ये देखो यार, ये देखो गाइस जन्नत, ऊपर खुला आसमान है और नीचे हूँ मैं। और यहाँ पर भी एक शिप है जो कि उल्टा हुआ पड़ा हुआ है, बट मैं पहले एक बार थोड़ा सा घूम के देखना चाहता हूँ भाई कोई चेस्ट मिल जाए इधर सामान। देखो चेस्ट ऊपर नीचे कहीं भी हो सकती है, तो प्रॉपरली उसको एक बार देखना जरूर बनता है। तो मैं इसके चारों तरफ एक बार घूम जाता हूँ थोड़ा सा। तो गाइस यहाँ पे देखो भाई रेड वाले मुझे दिखाई दे रहे हैं, मैं लाइट बंद करता हूँ पहले। देखो भाई इनके एग भी होंगे यार यहाँ पे, देखो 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 यहाँ पे रेड वाले हैं भाई, ये देखो, ये देखो पूरा रेड ही रेड है। ये इनके एग कहाँ है भाई, एग दे दो यार। इनका एक चेस्ट और दिखाई है मुझे सामने, शायद मिल जाएगा मुझे, मुझे इनका एग, इनका भी मिल जाएगा गाइस। बट भाई सामान गाइस, सामान इतना सारा है कि क्या करूं। ओ बेबी मैं इसको मैं बना सकता हूं, इसको रखो वापस, ये चीज़ें नहीं लेके जा रहा मैं, ठीक है। इनको भी इग्नोर करता हूं मैं अब। अब मुझे चाहिए बढ़िया बढ़िया सामान सिर्फ, ठीक है। और मुझे चाहिए इनके एग, सालों के इनके एग कहाँ पे हैं भाई तुम्हारे, इनके एग ढूंढने हैं मुझे। ये टाइटेनियम है, एग दे दो यार, तुम्हारे वाले भी थोड़े से एग मिल जाएंगे तो मेरा काम बन जाएगा गाइस।
ठीक है, थोड़ा पानी के अंदर भी एक बार देखता हूँ, क्योंकि चेस्टीज का होना पानी के अंदर भी हो सकती है चेस्ट गाइस, ज़रूरी नहीं है। तो मैं एक बार पानी के अंदर भी नज़र मार लेता हूँ, यहाँ कुछ भी हो सकता है। तो ठीक है, मुझे लगता नहीं कि पानी के अंदर कुछ है, तो निकलो बाहर। ठीक है, यहाँ पे एक टूटा हुआ ये पड़ा हुआ, बट इसके एग तो होंगे यार, ऐसी बात नहीं है कि एग नहीं होंगे, एग कहीं तो होंगे। मुझे इनके एग ढूंढने हैं भाई, एग दे दो ना यार लाल वालो। साला तुम्हारे एग कहाँ हैं? यहाँ पे मुझे खांचा भी तो नहीं दिख रहा जो जिसके अंदर ये बैठते थे, इनका घोंसला, इनका कहीं घोंसला नज़र नहीं आ रहा है मुझे कि इनके एग कहाँ होंगे। ठीक है गाइस, मुझे नहीं लगता इनके एग मुझे दिखाई भी देंगे कहीं। तो अब इस शिप के अंदर भी देखता हूँ भाई, इसके अंदर कुछ है तो। तो यहाँ पे सामान मेरा है बचा हुआ, ठीक है। दो यहाँ पे मिल गए हैं मुझे पार्ट्स, दो क्यों चार मिल गए हैं भाई, चार सर्किट बोर्ड और मिल गए हैं। देखो भाई, देखो कितना सारा सामान यहाँ पे मुझे मिल चुका है। और अंदर चेस्ट ही चेस्ट है गाइस, चेस्ट ही चेस्ट है। क्या हटाऊं, क्या खाऊं, क्या पीऊं, समझ में नहीं आ रहा। एक और ये खा लेते हैं। ये वाली ट्री तो मुझे लेके जानी है। ये वाली चीज़ें भी मैं बना सकता हूँ, रॉकेट भी मैं वैसे तो मैं बना सकता हूँ, और ये रोड भी मुझे मिल ही जाएगी भविष्य में, ठीक है। अभी मैं ना थोड़ा सा बेटर सामान ढूंढता हूँ पहले। टेरा टोकन्स खुल गए हैं। हाँ, ये वाली चीज़ नहीं बना सकता हूँ मैं, तो इसको मैं निकालने वाला हूँ, तो इसको वापस डालो। जो चीज़ मैं बेच सकता हूँ ना वो सामान मैं यहाँ से निकाल के लेके जाने वाला हूँ। तो और क्या हटाया जाए यहाँ से? अच्छा आयरन ये तीन है यहाँ पे, इसको हटाया जाए तो थोड़ा सा सामान तो ये भी आ जाएगा। इस चेस्ट के अंदर रॉकेट है, एक्सप्लोसिव है, इसके अब क्या हटाऊं, अब क्या हटेगा रे बीड़ू, सब कुछ तो खा लिया पी लिया मैंने। हम्म, ये ड्रेस किसी काम की आएगी मेरे? ये हटाता हूँ ना, ये ये मेरे किसी काम का नहीं है, ठीक है। इसकी जगह मैं रोड और एक्सप्लोसिव उठा लेता हूँ, क्योंकि ये तो मुझे अपने बेस पे मिल रहा है भाई, भर भर के मिल रहा है। तो ये यूरेनियम रोड और इरेडियम रोड भी मैं हटा देता हूँ यहाँ से, इसको ले लेते हैं इसकी जगह पे, क्योंकि ये जो चीज़ें मुझे मिल रही है ना उनको मैं नहीं उठाने वाला हूँ यहाँ से, ठीक है। तो इसकी जगह ये ले लिया, इसको भी यहाँ डाल देता हूँ। अब ये बनाना पड़ता है, जो चीज़ मुझे बनानी पड़ती है ना उसको मैं उठा लूँगा सिर्फ यहाँ से, ठीक है ना गाइस। जो चीज़ मैं आसानी से बना सकता हूँ उसको मैं नहीं उठाऊंगा। जैसे कि एक यूरेनियम रोड रही तो इसको ले लेते हैं, और इसकी जगह यार इंजन ले लेना चाहिए था मुझे, ठीक है। इसको हटाते हैं, इंजन ले लेते हैं, ठीक है। इंजन में ज़्यादा पार सकते हैं। तो देखिए गाइस, ये वाला भी मैंने यहाँ से पूरा प्रॉपर निकाल लिया, बट जो सामान मुझे चाहिए था वो मैंने निकाल लिया। और भी सामान की अगर नीड होगी मुझे तो मैं बाद में निकाल के ले जाऊंगा। बट ये रेड वालों के ना मुझे वो नहीं मिले हैं। ये मुझे लग रहा है केव आगे जा रही है। यहाँ से आया था मैं, कहाँ से आया था, एक मिनट मुझे चल के वापस से देखना पड़ेगा कि मैं इस साइड से आया था या ये केव आगे भी जा रखी है, तो उधर भी मैं जाने वाला हूँ।
शायद मैं इधर से ही तो आया था। हाँ यहाँ पे चेस्ट है, ठीक है, शायद मैं इसी साइड से आया था। हाँ ये शिप है। अब ये केव आगे गई हुई है गाइस, तो उसकी तरफ मैं चलता हूँ थोड़ा सा। ये केव थोड़ी सी और आगे जा रखी है, तो इधर हम चलते हैं, देखते हैं उधर कुछ हमारे को मिलने वाला, या तो मैं उधर गया था या नहीं गया था ये मुझे नहीं पता, बट ये केव इस साइड में भी थोड़ा सा तो आगे जा रखी है, तो इस साइड भी एक बार देख लेते हैं, नज़र बना लेते हैं कि इधर है क्या। भाई ये देखो, ये रास्ता यहाँ पे आके गिर रहा है, और शिप वगैरह कहाँ है यहाँ पे, वो शिप नहीं दिखाई दी मुझे। तो ये वाला रास्ता देखो, ये गाइस यहाँ पे आके गिर गिर गया है, यानी ये वाला झरना जो है वो इधर आके गिरा हुआ है। मुझे लग रहा है कि ये सीधा यहाँ पर आके गिरा है। तो ये यहाँ पे मैं आ चुका हूँ पहले भी, देखते हैं अगर इसका मैंने सामान निकाल लिया है तो मैं आ चुका हूँ। हाँ यहाँ पे आ चुके हैं हम, ठीक है। तो गाइज ये वाली केव भी प्रॉपरली मैंने देखिए छान ली है। इसके अंदर अब जो भी चीज़ था वो मैंने प्रॉपर तरीके से आपको दिखा दिया है गाइज कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ हमें मिल सकती है, वो पूरी तरह से मैंने आपको बता दिया है कि अलग अलग जो रास्ते हैं वो अलग अलग रास्ते कहाँ जा रहे हैं। जैसे कि ये रास्ता बाहर जा रहा है सीधा, तो इधर मुझे जाना नहीं है, अब मुझे बैक निकलना है अपने बेस की तरफ। तो गाइस देखिए आ चुके हैं घर पर, और देखिए कितना सारा सामान और लेके आ गया हूँ। इस सामान को भी सेट करते हैं और फिर मिलता हूँ आपसे। तो गाइस सामान सारा सेट हो चुका है, और यहाँ पे हमें एक ब्लूप्रिंट मिला था जिसको अब हम खोलते हैं पहले तो कि इसके अंदर हमें मिला क्या है भाई। तो यहाँ पे न्यू ब्लूप्रिंट रिसीव हो गया है, ड्रोन विजुअलाइजर, क्या है इसका नाम, रुको एक मिनट भाई, वहाँ जाके पढ़ना पड़ेगा। तो देखते हैं कौन सा रॉकेट खुला है गाइस। तो ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे देखते हैं ड्रोन विजुअलाइजेशन रॉकेट। तो ये शायद मेरे को लग रहा है ड्रोन की ड्रोन की लोकेशंस के बारे में बताएगा, ड्रोन को दिखाने के लिए बताएगा। तो गाइस इसको भी हम पिन करते हैं, तो ये ड्रोन को दिखाएगा कि हमारे ड्रोन कहाँ कहाँ पे जाके सामान ला रहे हैं, तो वो मैप के ऊपर आ जाएगा। तो यही सब इसके अंदर दिखाया गया है। तो इसको निकालते हैं भाई, इसका नाम थोड़ा अटपटा है, वो मुझे लेने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, तो उसके लिए सॉरी गाइस, बट हम इसको बनाते हैं और इसको उड़ाते हैं भाई। देखते हैं कि इससे हमारे, मेरे को लग रहा है ड्रोन ही जो है ना हमारे दिखाई देंगे मैप के ऊपर कि हमारे ड्रोन कैसे कैसे और कहाँ कहाँ वर्क कर रहे हैं। तो यही चीज़ इसके अंदर शायद होने वाली है। तो ये हमारे को सामान निकल चुका है गाइस, और चलते हैं जल्दी से। देखो कितनी स्पीड से काम करता हूँ मैं, और धीरे धीरे मेरा एरिया जो है ना बेटर होते हुए भी। और एक बीच में एक ब्लूप्रिंट खुला था, वो मैं अभी आपको बताऊंगा कि कौन सा ब्लूप्रिंट हमारा खुला था, वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। एक मिनट पहले मुझे, ठीक है, इसको छोड़ना ही पड़ेगा। तो ये देखो भाई, ये कुछ ऐसा है, ड्रोन ही, ड्रोन जैसा ही शिकल है इसकी। तो इसको हम छोड़ते हैं आकाश में। जाओ भाई स्पेस में जाइए, और हमारे ड्रोन्स की लोकेशन अब ये बताएगा। देखो भाई कितना प्यारा रॉकेट है।
तो इसको हमने भेज दिया है और यहाँ से एक बार मैं ये हटा लेता हूँ, अनपिन कर लेता हूँ इसको, ठीक है। तो रॉकेट तकरीबन तकरीबन देखिए हमने अभी तक है ना सारे रॉकेट्स यहाँ से अपने उस पर छोड़ रखे हैं, तो हमें और छोड़ने की जरूरत नहीं है। और अब मैं बात करूंगा ब्लूप्रिंट की, तो वो भी ब्लूप्रिंट कह रहा हूँ कि एक ब्लूप्रिंट और खुला है, तो उसको मैं अभी बताता हूँ आपको कौन सा खुला है। बट पहले एक बार मैं ये देखना चाहता हूँ क्या ये अभी आकाश में चला गया है, तो कहाँ से दिखाई देगा, यहाँ से दिखाई देगा ना। तो ये देखिए हमारे ड्रोन्स अब यहाँ पे दिखाई देने लग गए हैं भाई, कि हमारे ड्रोन्स यहाँ पे काम कर रहे हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें देखो भाई, अब देखो बिल्कुल कैसा मैप बन गया ये एकदम से भाई। तो गाइज ये सही हो गया है हमारे लिए। और अब मैं एक बार ये दिखा दूंगा आपको कि कुछ तो खुला था अभी जब मैं जा रहा था, तो क्या खुला था गाइज वो मैं देख लेता हूँ। एनिमल सेंटर ये नहीं खुला था, ये खुला था शायद। दो चीज़ खुली, एक तो लिम्बा सीड खुली थी, एक फिश फार्म। तो गाइस फिश फार्म भी मिल चुका, यानी खुल चुका है हमारे पास में, मुझे ऐसा लग रहा है। तो फिश फार्म, फिश फार्म ये रहा, तो इसको पिन करते हैं और इसको भी बनाते हैं, ठीक है। फिश फार्म बनाएंगे और उसके अंदर अपनी फिश को डालेंगे। शायद मेरे को अब लग रहा है हम अब पानी के अंदर ना अपनी फिश वगैरह छोड़ सकते हैं, तो ये सही है। तो यहाँ से लगेंगे तीन सिल्क लगेंगे, और गाइस यहाँ से लगेंगे दो ये लगेंगे, और एक लगेगा यहाँ से फिश का, कौन से वाला लगेगा, ये लगेगा नहीं, ये वाला लगेगा नहीं, ये वाला लगेगा, ठीक है। तो फिश भी निकाल ली जाए भाई, एक फिश है हमारे पास, आ, फिश एक निकाल लूँ, ये एक, ये एक, ये तीन फिश लेके चलता हूँ, क्या पता देखो तीन लगेंगी इसके अंदर या कितनी लगेंगी। तो इसको बनाते हैं भाई। देखो मौसम कितना ख़राब हो गया, ऊपर का आसमान दिखाऊं तो भाई वाह। और हमारे यहाँ पर भाई देखो, इसको मैं यहाँ लगा दूँ, नहीं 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 नहीं, इसको पूरा प्रॉपर पानी के अंदर लगाने वाले हैं हम, जहाँ पे हमने लगा रखा है ये सिस्टम। तो इसको फिश वाले को अब क्राफ्ट करते हैं यहाँ पर। और भाई इसके अंदर कितनी फिश डाल सकते हैं, एक ही डाल सकते हैं। तो ये वाली, ये कौन सी फिश है, फिश ही है ना, हाँ गाइस ये देखो फिश हमने यहाँ डाल दी है। अब यहाँ पे देखो हमारी फिश वगैरह भाई घूमने लगी हैं अच्छे से, तो ये सही हो जाएगा। तो ये तो मैं दो तीन और बना के लाता हूँ गाइस, अभी रुकिए, और सारी जगह पे हम फिश फैलाते हैं, ठीक है। तो गाइस देखिए मैंने यहाँ पे ना चार के लिए, चार फिश के लिए फार्म के लिए ना सामान इकट्ठा कर लिया है। और अब चलते हैं, अब लगाएंगे भाई अपनी फिश को। तो एक मैंने यहाँ पे लगा रखी है, तो मैं, मेरे को लग रहा है चारों एक ही जगह लगा दूँ। अरे इसको पिन नहीं करना बेटे, थोड़ी सी यहाँ पे करेंगे और यहाँ पे डालता हूँ अब ये वाली फ़िश। तो देखो या एक ही जगह पे होंगे ना फिश वगैरह, तो थोड़ा सा ना देखने में अच्छा लगेगा गाइस। मैं इसलिए यहाँ पे एक ही जगह पे सारी फिशों को डालने वाला हूँ अलग अलग तरह की। तो ये देखिए, और एक डाल देता हूँ जस्ट यहाँ पर।
अब देखिए अब ये सारी फिश एक ही जगह पे घूमती रहेंगी और साथ में पानी वानी पी लेते हैं थोड़ा सा। और यहाँ पे अगर हम अपने मेंढकों को देखें, फ्रॉग को देखें, तो फ्रॉग भी यहाँ पर हमारे हैं। और दो फ्रॉग के एग हम लेके आए थे, तो फ्रॉग वाला भी मुझे यहाँ पे और बना देना है। ये इसको मैं पिन कर देता हूँ और चलते हैं गाइस। कम से कम देखते हैं जितने हम फ्रॉग के एग्स लेके आए हैं उतने फ्रॉग्स यहाँ पे हम डाल देते हैं अलग-अलग जगह पे। और अब यहाँ पे हम डाल देते हैं अपना फ्रॉग का, ठीक है। एक फ्रॉग का यहाँ डाल देता हूँ। तो यहाँ देखिए ब्लैक वाले फ्रॉग्स आ गए हैं और एक और फ्रॉग का यहीं आसपास ही लग जाएगा। तो एक फ्रॉग का मैं यहाँ डाल देता हूँ और इसको भी मैं यहाँ डाल देता हूँ। तो मेरे को लग रहा है पावर हमारी जा चुकी है, मुझे लग रहा है हमारा सारा काम ठप हो गया है बिना पावर के। बिल्कुल सही कहा, शायद हमारी पावर मुझे लग रहा है कम पड़ गई है यहाँ पर। देखिए भाई हमारी पावर्स कम पड़ चुकी हैं, तो अब हमें यहाँ पर जनरेट करने पड़ेंगे ये चीज़ें। इसके लिए पिन करते हैं, हमें न्यूक्लियर पावर रिएक्टर लगाना पड़ेगा अब हमें अपने यहाँ पर। तो पहले मुझे ये देखना है कि क्वार्ट्स कितने हैं, तो सारे क्वार्ट्स मैं निकाल लेता हूँ यहाँ से और लगेंगे इस अलॉय। पहले एक रिएक्टर लगा देते हैं, देखते हैं कि न्यूक्लियर रिएक्टर लगाने के बाद में पावर क्या वापस आई। आ तो जानी चाहिए क्योंकि ये भाई बहुत बड़ी मात्रा के अंदर जो है ना प्रोड्यूस करता है बिजली को। तो देखो हमारी बिजली वापस आ चुकी है, बट हमें और थोड़ा सा एक दो रिएक्टर लगा देना चाहिए यहाँ पे, ताकि हमारी पावर्स जो है ना भाई घटे नहीं। तो यहाँ पर मैं बनाना चाहता हूँ इसको, क्या ये बनाएगा? और यस बना देगा। तो मुझे दो और चाहिए, एक रिएक्टर और लगा दूंगा कम से कम जो है ना तो सही हो जाएगा। यस एक क्वार्ट्ज और मिल चुका है हमें गाइस। तो ये हमारा क्वार्ट्स का काम हो गया कंप्लीट। और इसको हटाता हूँ क्योंकि देखिए क्वार्ट्स के अंदर हमारे जोटैक वगैरह लगते हैं, बाकी चीज़ों से गम नहीं है मुझे। इसका दिक्कत है क्योंकि ये मेरे पास कम है अभी, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास में इतने ये हो गए हैं और निकाल लेता हूँ। तो एक और लगा दूंगा तो कम से कम है ना पावर प्रॉपरली हो जाएगी, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। अगर कमी पड़ेगी बीच में तो फिर बाद में और लगा देंगे रिएक्टर्स को। तो यहाँ पे मैं लगाने वाला हूँ रिएक्टर एक और। तो अब थोड़ी सी हमारी पावर जो है ना इंक्रीज हो जाएगी गाइस। चलते हैं अब अंदर, देखते हैं कि पावर का हाल क्या चल रहा है गाइस यहाँ पर। और सामान को पहले यहाँ पे छोड़ते हुए हम चलेंगे। तो अब बिजली का हाल देख लिया जाए तो अब हमारे पास छब्बीस हज़ार की बिजली है किलोवाट की, और यहाँ पे तेईस हज़ार हमारी खपत है, ठीक है। अभी इतनी खपत हमारी चल रही है गाइस, ठीक है। तो वैसे तो अभी हमें और न्यूक्लियर पावर बनानी पड़ेगी।
क्योंकि भाई ये इतने से काम चलने वाला है नहीं हमारा। तो इसको डालते हैं यहाँ पर और कुछ नया खुला है तो एक बार देख लेते हैं। तो जेनेटिक फ्रॉग एग ये कैसे बनेंगे, ये ही तो नहीं खुल रहा है ना अभी। ये वाला खुल जाएगा तो, तो फिर तो मैं फिर फ्रॉग के एग्स बनाता चला जाऊंगा ना ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में। तो गाइस मेरे पास देखिए एक एनर्जी सेल पड़ा हुआ है जिसके ज़रिए मैं, मैंने ये कर दिया है, ये एक्सट्रैक्टर बनाऊंगा मैं अब, ताकि हमारी जो है ना पावर थोड़ी सी और बढ़ जाएगी। देखो एनर्जी जो लेवल है ना वो हमारा थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। तो इसको मैं यहाँ कहीं बीच में देने वाला हूँ, अगर ये लग जाएगा तो ठीक है। इसको यहाँ दे दिया है मैंने और इसके अंदर मैं ये डाल देता हूँ। तो देखिए हमारी जो पावर है वो थोड़ी सी बढ़ने वाली है। अब आपको दिखा दूँ कि हमारी वहाँ पे एनर्जी लेवल क्या था और अब क्या होगा, जल्दी से एक बार आपको मैं दिखा दूँ। तो ये देखिए अब यहाँ पे बत्तीस हज़ार सीधा हो गया है, क्योंकि वहाँ हमने वो डाल दिया है भाई, फ्यूज़ डाल दिया है रिएक्टर के अंदर जो कि एनर्जी को एनहेंस करता है। तो ये इससे फ़ायदा हो मिलता हुआ हमें दिख रहा है कि हमारी एनर्जी बढ़ गई है सीधे सीधे। तो गाइज ये फ़ायदा है इसका। और ब्लूप्रिंट अभी कोई शायद अभी और कोई खुला नहीं है गाइज। इसको भी, ये भी खुला है तो इसको भी हम बना लेते हैं आज, ठीक है। एक ये निकालना है और एक ये निकालना है, ठीक है। यहाँ से ये पूरा हो चुका है। अब एक सर्किट बोर्ड लगेगा और भाई क्या लगने वाला है इसके अंदर, रोड लगेगी शायद ये, यस। और एक लगेगा टी थ्री या फोर करके मेटाजिन, ये मेटाजिन लगेगा। तो ये भी हमारा रेडी है और इसको हम यहीं बनाने वाले हैं। तो साले को बनाऊं कहाँ, ठीक है, इसको मैं यहाँ देने वाला हूँ, ठीक है। बीच के अंदर ही दे देते हैं इसको पहले फ़िलहाल, क्योंकि इसके अंदर अब ये देखना है कि हम क्या कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे देखिए अब जेनेटिक कुछ आएगा तो ये चीज़ें हम बना सकते हैं। देखो इसके लिए क्या लगने वाला भाई, इसके लिए मेरे पास है कोई प्रॉपर चीज़ है? तो एक तो ये है मेरे पास और एक ये है, तो क्या इससे बनेगा कुछ? इससे तो कुछ नहीं हुआ। एक मिनट गाइस देखने दीजिए। ठीक है गाइस समझ में आया। देखिए अब अगर मैं देखिए यहाँ पे एक रियर लार्वा लेता हूँ, एक कॉमन लार्वा लेता हूँ, एक ये, एक ये और एक ये, ये सारे लार्वा मैंने ले लिए अलग अलग तरह के। अब तो देखिए यहाँ पे मैं ना जेनेटिक बना सकता हूँ। इसका यहाँ पे डालूंगा, इसको एक्सट्रैक्ट करूंगा ना तो मुझे देखिए यहाँ पे ये वाला चीज मिल गया है। कॉमन को डालूंगा, एक्सट्रैक्ट करूंगा तो यहाँ पे मुझे देखिए ये मिल चुका है। ये एक्सट्रैक्ट करेगा यानी लार्वा के अंदर का जो डीएनए है, डीएनए है शायद ये उसको अलग कर देता है, जिसके जरिए मैं अलग अलग चीजें बना सकता हूँ। फिर देखिए यहाँ पे मैंने इसको एक्सट्रैक्ट कर दिया है। तो ये देखिए ये सिर्फ यही काम करने वाला है कि सिर्फ ये एक्सट्रैक्ट करके मुझे देने वाला है अलग अलग तरह का ये चीजें। तो उसके बाद मैं इसको कंबाइन तो नहीं कर सकता हूँ, सिर्फ ये एक्सट्रैक्ट करेंगे, इस चीजों से ये सारी चीजें मुझे मिलेंगी। ये सिर्फ ये बता रखा है इसने, तो ठीक है समझ गया कुछ कुछ मैं। अभी ये जेनेटिक सारा मैं यहाँ रख देता हूँ। तो इस जेनेटिक जब मुझे चाहिए होगा तो मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ वो जेनेटिक जो मुझे चाहिए। अब इसके लिए ना आगे भी कोई मशीन जरूर खुलेगी जिसके बाद मैं ये जेनेटिक को ए, एक दिखाता हूँ मैं आपको।
कि इसके अंदर ना फिर आगे भी कोई ना कोई मशीन ज़रूर खुलने वाली है, जैसे कि यहाँ पे है तो कुछ ना कुछ तो देखिए जेनेटिक स्टेबलाइजर, ये देखिए ये वाली जो मशीन है ये शायद मेरे को लग रहा है कि ये जो है जन्ने इसको प्रॉपरली बांधेगी, यानी इसको जो हम ये इससे एक्सट्रैक्ट करेंगे तो इसको ये कंबाइन करके एक डीएनए बनाएगी अलग तरह का, मुझे कुछ ऐसा ही लग रहा है। तो गाइज ये अलग अलग टाइम पे खुलेगी, ये बावन टी पे खुलने वाली है, अभी अड़तीस के टी हमारा चल रहा है और ये बावन के टी पे खुल जाएगी। इससे पहले एक्वेरियम खुलने वाला है टी टू बयालीस पे, तो बयालीस हमारे पहुंचने वाले हैं जल्दी। और यहाँ पे बटरफ्लाई फार्म भी खुलने वाला है गाइज 925 पे और 908 हमारा चल रहा है, तो थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा बस, तो हमारा जो है बटरफ्लाई फार्म भी खुलने वाला है गाइज। तो ये देखो, ये अब ये देखो यहाँ पे फ्रॉग और खुल चुका है, ठीक है, हमारे लिए एफिया फ्रॉग एग, तो ये भी हमारे लिए खुल चुके हैं। तो यहाँ पर सिर्फ यही करना है कि इससे हम जेनेटिक यानी कि डीएनए को हासिल कर सकते हैं, हर एक अलग अलग लार्वा से उसका एक डीएनए निकाल सकते हैं और यहाँ पे उसको हम कंबाइन करेंगे जेनेटिक स्टेबलाइजर को के जरिए डीएनए को हम कंबाइन कर सकते हैं और उसका एक अलग से डीएनए बना सकते हैं। ठीक है गाइज, इसके अंदर यही चीजें हैं जो मैंने, मैंने आपको बताना था वो मैंने बता दिया है गाइज। यही यहाँ पे देखिए टी टू बटरफ्लाई फार्म खुल चुका है यहाँ पर हमारा, और अब सब कुछ बहुत दूर है खुलने के लिए। ये बारह टी के टी पे खुलेगा और ये सड़सठ के टी पे खुलेगा। ये खुलने वाला है, वैसे तो फ्रॉक डिस्प्ले खुलेगी, बट अब पहले खुल चुका है हमारा ये टी टू बटरफ्लाई फार्म। तो इसको हम पिन करेंगे और बनाएंगे टी टू बटरफ्लाई फार्म को। तो इसको हम पिन कर लेते हैं और अब इसके सामान को निकालता हूँ जल्दी से और इसको भी हम क्राफ्ट कर लेते हैं। तो एक ये लगेगा, दो कपड़े लगेंगे और एक ये लगने वाला है और एक लगेगा। यहाँ से मैं फिश के लिए कौन सी फिश डालूंगा इसके अंदर, ये वाली कलरफुल ही डालने वाला हूँ क्योंकि ये बड़ा है तो इसके अंदर शायद देखते हैं एक लगेगा या दो लगेगा, वो देख लेता हूँ मैं एक बार। और एक लगेगा जो लाइट। तो ये देखिए बन के तैयार है हमारा। इसको अब लगाने वाले हैं हम। इसको कहाँ लगाया जाए, इसको मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे लगा दूँ कहीं। देखो कितना प्यारा लगेगा अगर यहाँ पे, या तो फिर मैं इसको फ्रंट पे यहाँ पे कहीं पर दूँ तो यहाँ पर भी हमारी बटरफ्लाई देखो यहाँ पे मेरे को लग रहा है लंबे चौड़े, इसमें बहुत सारा बटरफ्लाई आएगी शायद। यहाँ पे दो बटरफ्लाई आ सकती हैं अलग अलग। तो एक तो ये लगा दिया मैंने यहाँ पर और एक और बटरफ्लाई लेके आ जाते हैं यहाँ पे, गोल्डन कलर की लेके आता हूँ या तो, या कोई दूसरी, ठीक है। तो बटरफ्लाई हमारे पास गोल्डन भी है और कोई बेटर खुली हो तो एक रेड कलर की है, तो गोल्डन वाली डाल देता हूँ ना इसके अंदर, गोल्डन वाली सही रहेगी। तो यहाँ पे देखिए कलरफुल बटरफ्लाई तो यहाँ पे डल चुकी है और एक ये गोल्डन वाली और डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखो भाई दो तरह की बटरफ्लाई हमारी फर्स्ट क्लास से घूम रही है भैया जी।
तो गाइज आज का भी मेरे को लग रहा है game प्ले मैं यहीं पे समाप्त करने वाला हूँ, क्योंकि आज हमने केव को भी ढूंढ लिया है। अब नेक्स्ट वाले एपिसोड के अंदर हम जाने वाले हैं यहाँ पर, इसको खोलेंगे भाई और इसके अंदर घुसेंगे और नई जगह पे जाएंगे और उसको एक्सप्लोर करेंगे, वहां पे हमें क्या सामान मिलने वाला है। तो अगले एपिसोड में हम चलने वाले हैं पोर्टल के अंदर और नई जगह पे को करेंगे एक्सप्लोर। और गाइस I hope आज का game प्ले भी आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि हमने आज भी एक केव को एक्सप्लोर किया और वहां पे बेहतरीन से बेहतरीन सामान हम निकाल के लाए हैं और बेहतरीन से बेहतरीन आइटम्स हमने आज भी अपने बेस के लिए बनाए हैं, जैसे कि एक ये बटरफ्लाई का फार्म बना लो या फ्रॉग फार्म बना लो, ऐसा कुछ हमने बहुत कुछ काम किए हैं यहाँ पर छोटे मोटे। तो गाइस I hope आज का game प्ले भी आपको अच्छा लगा हो, तो game को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट एपिसोड में, आपके लिए बाय, राम राम जी।